आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसे मंदिर के बारे में जिसके रोम रोम में राम और रहस्य बसता है। हिंदुस्तान से हजारों किलोमीटर दूर दुनिया का सबसे विशाल और पुराना मंदिर, एक ऐसा मंदिर जो सदियों से राम नाम का जाप कर रहा है। ये है कंबोडिया का angkorwat मंदिर। भगवान विष्णु को समर्पित angkorwat के इस मंदिर की रचना जितनी अद्भुत है उतनी ही रहस्यमयी। विशाल वृक्षों ने इस मंदिर को घेरे रखा है, जहाँ तहाँ वृक्षों की जड़ें निकल आई हैं, लेकिन इस मंदिर की खूबसूरती बरकरार है। इस मंदिर के ऐतिहासिक सफर में एक वक्त ऐसा भी आया जब ये मंदिर दुनिया की नज़रों से ओझल हो गया था। ये मंदिर पूरे 600 सालों तक बांस के वनों में खोया रहा। बाद में सोलहवीं शताब्दी में एक पुर्तगीज खोजकर्ता ने इसे फिर से दुनिया के सामने लाया। इस मंदिर का निर्माण 1112 ईस्वी में सूर्यवर्मन द्वितीय के शासनकाल में हुआ था। मीकांग नदी के किनारे बसा यह दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक स्थल है और यही नहीं, ये यूनेस्को की विश्व धरोहरों में से एक है। इस मंदिर के चारों तरफ करीब 700 फीट गहरी खाई है। मंदिर में प्रवेश के लिए पश्चिम में एक पुल बना हुआ है। इस पुल को पार करते ही आपको मंदिर का बड़ा सा प्रवेश द्वार दिखाई देगा। सबसे पहले बताते हैं आपको इस मंदिर के भारतीय कनेक्शन के बारे में। आपको जान के हैरानी होगी, भारत से हजारों मील की दूरी पर होने के बाद भी इस मंदिर की विशालकाय दीवार दीवारों पर पूरी रामायण अंकित है। इस मंदिर के कण कण में भारतीय कलाकारों और भारतीय संस्कृति की अमिट छाप है। दुनिया के इस विशाल मंदिर ने सिर्फ हिंदुओं को ही नहीं बल्कि बौद्ध भिक्षुओं को भी अपनी ओर खींचा। इस मंदिर की हैरान कर देने वाली संरचना और इसके ऐतिहासिक महत्व को देखते हुए राष्ट्रीय सम्मान के प्रतीक बने इस मंदिर का फोटो कंबोडिया के राष्ट्रीय ध्वज पर अंकित है। भारतीय धर्म ग्रंथों के लिहाज से देखें तो इस मंदिर का एक बहुत ही खास महत्व है। यहाँ का विष्णु मंदिर मेरू पर्वत का प्रतीक है। इस इलाके के इतिहास पर गौर करें तो पता चलता है कि इस देश पर करीबन 27 शासकों ने राज किया है, जिसमें से कुछ हिंदू तथा कुछ बौद्ध थे। इसीलिए इस मंदिर में हिंदू एवं बौद्ध दोनों धर्मों से जुड़ी हुई मूर्तियां मिलती हैं। जब एक्सरे लाइडार टेक्निक की मदद से इस मंदिर तथा उसके नीचे की ज़मीन का थ्री मैप तैयार किया गया तो उससे एक हैरान कर देने वाली बात सामने आई। इस मंदिर के चारों तरफ एक विशाल शहर हुआ करता था, ठीक वैसे जैसे आज के आधुनिक शहर हुआ करते हैं। मंदिर के आसपास फैले जंगलों के नीचे इस मंदिर के अवशेष हजारों सालों तक दुनिया से छिपे रहे, लेकिन शोधकर्ताओं ने सैकड़ों मीलों तक फैले इस प्राचीन शहर का नक्शा तैयार कर लिया है। इस नक्शे में उन्हें कुछ सीधी सफ़ेद रेखाएं भी मिली जो इस शहर की सीवेज सिस्टम को दर्शाती हैं। सैकड़ों साल पहले बसे इस शहर के सीवेज सिस्टम को देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उस समय ये सभ्यता कितनी उन्नत रही होगी।
लेकिन शोधकर्ताओं का एक ही सवाल परेशान कर रहा है, सैकड़ों मीलों तक फैले इस शहर तथा दुनिया के सबसे बड़े इस मंदिर पर जंगलों ने आखिर कब्जा क्यों कर लिया? ऐसा यहाँ क्या हुआ था कि इतना बड़ा शहर मट्टी के नीचे दफन हो गया और इस मंदिर के निर्माण में ऐसी क्या खासियत थी कि आज हजारों साल के बाद भी ये मंदिर बड़े ही शान से खड़ा है।